नमस्कार देवी और सज्जनों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे कथावाचक जो तेरह साल में ही कथा कहने लगे थे। दोस्तों, इनका पूरा नाम ही पंडित शशि शेखर महाराज है और इनका जन्म 29 दिसंबर 2009 को झांसी में हुआ था। इनके पिताजी का नाम शशिकांत दुबे तथा माताजी का नाम संगीता दुबे है। इनके पिताजी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तथा माताजी स्कूल में प्रिंसिपल हैं और इनकी एक छोटी बहन भी है जिसका नाम वैष्णवी है। जब महाराज जी छोटे थे तब इनको धार्मिक चीज़ देखना और सुनना बहुत ही पसंद था। यह अपने माताजी और पिताजी के साथ मंदिर जाया करते थे तथा धार्मिक चीज़ों में हिस्सा लिया करते थे। धीरे धीरे इनकी रुचि आध्यात्मिक में बढ़ने लगी और 2018 में उन्होंने संत वेदांत महाराज गुरु दीक्षा ली और ज्ञान प्राप्त करने लगे। इन्होंने मात्र छह साल की उम्र में अपनी पहली कथा की। उनकी पहली कथा सुनते ही लोग इनके भक्त हो गए और अब तक पंडित शशि शेखर जी महाराज 150 से ज़्यादा कथा कह चुके हैं।
इनकी एक गौशाला भी है जहां पर गायों की सेवा करी जाती है। महाराज जी को गायों से बहुत ही लगाव है। आज महाराज जी प्रसिद्ध था रूप में जाने जाते हैं। आपको पता है महाराज जी कथाओं को कहने के साथ साथ अपनी पूरी पढ़ाई भी करते हैं और महाराज जी अभी पांचवी कक्षा में पढ़ते हैं तथा सनातन धर्म का प्रचार की करते हैं। तो दोस्तों, यह थी महाराज जी की LIFESTORY। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।